Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे science का चैप्टर नंबर टू, सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु। तो अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहली बात आती है कि सूक्ष्म जीव होते क्या हैं। सूक्ष्म जीव वह जीव हैं जिन्हें हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते, क्योंकि ये इतने छोटे होते हैं कि हमें नग्न आंखों से दिखाई ही नहीं देते हैं। इन्हें देखने के लिए हमें एक यंत्र की सहायता लेनी पड़ती है और उस यंत्र का नाम है सूक्ष्मदर्शी। सूक्ष्मदर्शी आप सभी बच्चों ने अपनी science की लैब में ज़रूर देखा होगा। इस यंत्र के अंदर बहुत सारे लेंस होते हैं जिन्हें एडजस्ट करके हम छोटी-छोटी चीज़ों को बहुत ही आसानी से देख पाते हैं। सो आई होप सो आप सभी को सूक्ष्म जीव क्या होते हैं ये समझ आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं कि सूक्ष्म जीव को हमने चार मुख्य वर्गों में बांट दिया है, मतलब इसके चार मुख्य प्रकार हैं: जीवाणु, कवक, शैवाल और प्रोटोजोआ। बच्चों, जीवाणु को हम बैक्टीरिया भी बोलते हैं। इनके कारण हमें बहुत सी बीमारियां भी हो जाती हैं। अब हम इनके उदाहरणों के बारे में पढ़ते हैं। जीवाणु का उदाहरण है स्पाइरल जीवाणु। आप अपनी स्क्रीन पे ये चित्र देख सकते हैं। कवक का उदाहरण है पेनिसिलियम। शैवाल का उदाहरण है स्पाइरोगायरा। प्रोटोजोआ का उदाहरण है अमीबा। बच्चों, ये सभी उदाहरण आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, तो I would request कि आप सभी बच्चे इन सभी उदाहरणों को अच्छे से याद कर लें। अब हम बात करते हैं विषाणु की। बच्चों, विषाणु भी सूक्ष्म होते हैं, मतलब कि ये आकार में बहुत छोटे होते हैं। इन्हें भी हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन ये अन्य सूक्ष्म जीवों से थोड़े अलग होते हैं। क्यों? क्योंकि ये गुणन नहीं कर सकते हैं। कैसे गुणन नहीं कर सकते, आइए हम जानते हैं। बच्चों, विषाणुओं को गुणन करने के लिए, मतलब कि मल्टीप्लाई करने के लिए, उनकी ग्रोथ होने के लिए एक पौधे या एक जंतु कोशिका की ज़रूरत पड़ती है। जब तक वो किसी मनुष्य के शरीर में है तभी तक वह जीवित रह सकते हैं। अगर वो मनुष्य के शरीर में नहीं है या फिर किसी जीव के शरीर में नहीं है तो वे एक मृत की तरह ही व्यवहार करते हैं।
इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि विषाणु शरीर के बाहर निष्क्रिय होते हैं और शरीर में प्रवेश करते ही ये सक्रिय हो जाते हैं। आई होप आप सभी को ये अच्छे से समझ आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है सजीव कहाँ रहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि सजीव रहते कहाँ होंगे? तो बच्चों आओ अब हम इसके बारे में जानते हैं। सजीव मरुस्थल में, मरुस्थल का मतलब होता है बच्चे रेगिस्तान, रेगिस्तान में रहते हैं, इसे हम डेजर्ट भी कहते हैं। ये दलदली इलाकों में रहते हैं जहाँ पे काई वगैरह होती है। ये बर्फीली शीत में रहते हैं, मतलब पहाड़ों में, जन पहाड़ों पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ होती है। गर्म इलाकों में भी रहते हैं। ये जीवों के शरीर के अंदर भी रहते हैं, मेरे शरीर में, आपके शरीर में, जितने भी जानवर हैं उनके शरीर में। ये जल के अंदर भी पाए जाते हैं और वायु में भी। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि ये सब जगह पाए जाते हैं, हर जगह हैं सूक्ष्म जीव। आपके हाथ पे, आपके मुंह पे, आपके कपड़ों पे, ये हर जगह पाए जाएंगे। यहाँ पे आप फोटोज़ देख सकते हैं। फोटोज़ से क्या होता है, हमें वो चीज़ ज़्यादा देर तक हमारे माइंड में रहती है। तो यहाँ पे आपको डेजर्ट दिखाई दे रहा होगा, ये दलदली इलाके हैं और यहाँ पे क्या है, एक पर्वत पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी हुई है। तो इन सभी इलाकों में सूक्ष्म जीव रहते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। बच्चों आपने सुना होगा हमारे चैप्टर का नाम है सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु। इसका मतलब है सूक्ष्म जीव हमारे मित्र भी हैं और हमारे शत्रु भी हैं। तो आइए अब हम जानते हैं कि सूक्ष्म जीव हमारे मित्र क्यों हैं। सूक्ष्म जीव अल्कोहल बनाने में मदद करते हैं। अल्कोहल या फिर इसे हम शराब भी कह सकते हैं। क्या आप जानते हैं अल्कोहल फलों से बनती है? किससे बनती है? फलों से। फल बहुत मीठे होते हैं खाने में, इसका मतलब फलों के अंदर चीनी होती है। वो चीनी यीस्ट के द्वारा अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाती है। मतलब कि अगर मैं फलों के अंदर यीस्ट डाल दूं तो वो फल जो हैं वो अल्कोहल में बदल जाएंगे और इस प्रक्रिया को हम कहते हैं किण्वन।
क्या कहते हैं? किण्वन। बच्चों, किण्वन की खोज लुई पॉस्चर नाम के साइंटिस्ट ने की थी और कब की थी ये बहुत Important question है, 1857 में। एग्जाम में ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि किण्वन क्या है और इसकी खोज किसने की थी। नेक्स्ट टॉपिक है कि सूक्ष्म जीव दही, ब्रेड, अचार, पनीर ये सभी चीज़ें बनाने के लिए भी हमारी मदद करते हैं। आप सभी ने देखा होगा ब्रेड या केक, भटूरे, ये सब चीज़ें जब आप बनाते हैं उनके अंदर छोटे-छोटे छेद होते हैं, राइट? वो बहुत ही स्पॉन्जी से होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों उसके अंदर हम यीस्ट डालते हैं। क्या डालते हैं? यीस्ट। और यीस्ट बहुत तेजी से जनन करके श्वसन करता है और जब यीस्ट सांस लेता है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ता है। ये चीज़ आपसे क्वेश्चन में पूछी जा सकती है कि यीस्ट कौन सी गैस छोड़ता है, तो आपको आंसर देना होगा यीस्ट कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ता है। दही जो आपकी मम्मी बनाती हैं बच्चों, उस दही के अंदर भी एक जीवाणु होता है जिसका नाम है लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस नाम का ये जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित कर देता है। तो आपको समझ आ रहा है कैसे सूक्ष्म जीव हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में मदद करते हैं। तीसरा यूज है बेटा औषधीय उपयोग। क्या आप जानते हैं कि सूक्ष्म जीव औषधियों में भी पाए जाते हैं? बहुत सी ऐसी औषधियां हैं जिनके अंदर सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक, इन्हें हम बोलते हैं प्रतिजैविक। प्रतिजैविक क्या है? यह बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीव को नष्ट कर देती हैं। ये ऐसी औषधियां हैं, ऐसी दवाइयां हैं जो बीमारी पैदा करने वाले उन छोटे-छोटे सूक्ष्म जीव को मार डालती है। उनके कुछ उदाहरण हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन एंड इरिथ्रोमाइसिन। आप सभी बच्चों को ये तीनों नाम बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, ये बहुत Important question है। दूसरा Important question आता है बेटा कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलियम की खोज 1929 में की थी। कब की थी? 1929 में। किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और किस चीज की की थी? तो बेटा पेनिसिलिन की की थी। किसकी? पेनिसिलिन की।
फोर्थ यूज है बेटे वैक्सीन। क्या आप सब जानते हैं वैक्सीन क्या होता है? बच्चे, वैक्सीन को हम टीका भी कहते हैं। हैजा, क्षय, चेचक, हेपेटाइटिस जैसी बीमारियों को टीके द्वारा रोका जा सकता है। आप सभी बच्चों को बचपन में टीके ज़रूर लगे होंगे। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज 1798 में की थी। यह क्वेश्चन वन मार्क्स में पूछा जाता है। फिफ्थ पॉइंट है, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाता है। उर्वरता मतलब क्वालिटी, मिट्टी की क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है। वो कैसे? कि जीवाणु और नीले हरे शैवाल जो वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस है उसका स्थिरीकरण कर देते हैं। उससे क्या होता है, हमारी मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है, उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है। छठा और लास्ट पॉइंट है पर्यावरण की सफाई। पर्यावरण में मौजूद बड़ी मात्रा में सड़े पेड़ पौधे, मरे हुए जीव क्या करते हैं, प्रदूषण फैलाते हैं और कई रोगों के कारण भी बन जाते हैं। तो सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, इन अपशिष्टों का अपघटन करते हैं और इन्हें सरल पदार्थों में परिवर्तित कर देते।